इस वीडियो में आप देखने जा रहे कि जिंजल लेमन ज्यूस कैसे बनाया जाता है इससे बनाना बहुत ही आसान है और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले अद्रक निम्बू का रस बनाने के लिए सबसे पहले हम एक अद्रक को लेंगे और उसको हम सबसे पहले पील करेंगे तो मैंने यहाँ पे 0.5 इंच अद्रक को लिया है तो यहाँ पर मैंने अद्रक को पील कर लिया है उसके बाद हम अद्रक कुटने वाला एक परतन लेंगे और उसके अपर ऐसा पतला कपड़ा रख देंगे और उसमें हम अध्रक को डाल देंगे और ये कपड़े को बंद करके हम उसको पहले क्रस्ट करेंगे क्रस्ट हो जाए उसके बाद हम उसको ऐसे निचोड के उसमें से हम रस्ट को निकाल देंगे तो मैंने यहाँ पे सारे रस को निकाल दिया है अभी हम क्या करेंगे कि एक बर्तन लेंगे और उसमें हम डेड़ ग्लास जितना पानी डाल देंगे और उसको हम दो से तीन मिनिट के लिए मिडियम फ्लेम पे गरम करेंगे तो यहाँ पर मैंने पानी को गरम कर लिया है अभी हम क्या करेगे कि हमने जो पानी करम किया है उसमें हम अद्रक का रस डाल देंगे उसके बाद मैंने यहाँ पर एक नीम्बू मीडियम साइस का लिया है उसका हम रस डालेंगे नीम्बू का रस ड़नने के बाद हम उसमें डालेंगे वन बाई फूट, चमस नमक और उसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से तो ये तयार है हमारा अधरक नीम्बू का रस, आप इसे गर्मा गरम पी सकते हैं और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज उसे लाइक करें, सैर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें